अज़ाइब आज कि अज़ाइब आज के लेक्टर में हम सुपर क्लास टेट्रापोडा को स्टडी करेंगे जो के वर्टी बेड्स का फाइलम काड़ डेटा के अंदर वर्टी बेड्स का एक ग्रूप है कि अज़ाइब खाइल मचें सेफ़ाइब कर्या कि अब भी कहतें हैं चाइब आज पानी के लाइफस्ताइल के लिए बने हुए थे और फिर इन में से कुछ जो है वो लैंड पर आए और फिर लैंड पर रहने के लिए highly adapted हो गए इस ग्रूप के अंदर जो है चार classes आती है और यह चार classes जो है सबसे पहले amphibia class है amphibia के अंदर frogs और salamanders गयरा आते हैं इसके बाद दूसरे नंबर पे class reptilia है जिसके अंदर crocodiles और turtles और snakes गयरा आते हैं इसके अलावा class avies के अंदर birds आते हैं और class mammalia के अंदर mammals आते हैं ऐसे animals जो दूड़ पिलाते हैं और यह चारों classes जो है land के ऊपर आपको vertebrates जो है यह चारों groups में से किसी ना किसी एक के vertebrates बहुत commonly आपको नजर आते हैं खुश्की पे हर जगा अब यह और गैनिसम जो हैं शुरू में evolve हुए थे मनलब शुरू शुरू में यह लोग यह सारे और गैनिसम्स जो हैं वो पानी के अंदर रहते थे फिश की तरह के हैं मिसाल के तोर पे अगर आप देखें तो पानी के अंदर जो है oxygen की अमाउंट इतनी ज्यादा नहीं होती उसके मुकाबले में हवा के अंदर oxygen काफी ज्यादा मिगदार में मौजूद है तगरिबं 20% से ज्यादा एर के अंदर oxygen होती है पानी के अंदर जैस्ट वन और पोटेशियम और कोई भी साल्ट चाहिए तो वो सारे साल्ट जो हैं वो आइंस वो पानी के अंदर मौजूद हैं बड़ी असानी के साथ महां से एब्सॉब किये जा सकते हैं उसके मुकाबले में लैंड के ओपर जो है ऐसी कोई सुरत हाल नहीं होती लैंड पे आपको स्प तुम्परेचर इतनी असानी के साथ चेंज नहीं होता उसके मुकाबले में लैंड जो है यहां पे टंपरेचर दिन और रात में आपको पता है कि बहुत ज़्यादा फर्क होता है दिन के वगड़ जो है जब सूरत चमक रहोता है तो गर्मी होती चीखासी और रात के जाता है सर्दी हो जाती है तो लैंड के ओपर टंपरेचर जो है बड़ी असानी के साथ चेंज हो जाता है उसके मुकाबले में वाटर के अंदर टंपरेचर जो हो चेंज नहीं होता तो जो और गैनिसम्स पानी के अंदर रहते थे उनको आदत थी इस टेबल पर प्लेसिस ऑफ शेल्टर बड़ी असानी के साथ मिल जाते हैं चुपने की जगें शिकारियों से और रेस्ट करने के लिए वह असानी के साथ स्पेसिस अवेलेबल होती है पानी के अंदर जो है आप कहीं पर इतना चुपनी सकते पानी है और सिरफ पानी है तो वहां पर भाग के कहीं ज़्यादा दूर जा नहीं सकते इसी तरह लैंड के उपर जो है वो ब्रीडिंग के लिए सूटिबल प्लेसिस काफी जारे काफी सारी आप्शन हैं आप मत्ती के अंदर ब्रीड कर सकते हैं दरखतों के ओपर खौंसले बना सकते हैं घारों में रह सकते हैं तो एनिमर्ज को इस लिहाज से लैंड के उपर जो है वो रैलेटिवली जरा असानी है कि इनको शेल्टर के और ब्रीडिंग के प्लेसिस मिल जाते हैं लेकिन उसके मकाबले में दूसरा मसला यह है कि टेंपरेचर बड़ी जल्दी चेंज होता है और साल्स इतनी असानी से नही है लेकिन उसको करने के लिए कोई और सिस्टम चाहिए और डार का एक और बहुत बड़ा फाइदा यह था कि वाटर जो है वह सपोर्ट करता है कभी आप पानी के अंदर घुटनों-घुटनों पानी के अंदर खड़े हूं तो आप फील करेंगे कि आपका बॉडी का वजन और पानी जो है वह उपर की तरफ पुल कर रहा होता है आपको तो उसकी विज़ा से ग्रैविटी का एफेक्ट जो है वह आपके ऊपर काफी कम होता है पानी के अंदर चीजें जो है वो ज़रा हलकी फील होती है तो अपनी बॉडी का वजन भी वहां पे आलेटिवली हलका है उसके मकाबले में जब आप लैंड पर आ रहे हैं तो आपको वह सपोर्ट देने वाला पानी मौझूद नहीं है आपको सिरफ gravity का सामना करना पड़ेगा और वह उसके लिए फिर आपको आपको पावर तो आपको और उनके साथ बोन के साथ असोसियेटेड मसल्स चाहिए जो आपकी बॉडी का लेफ्ट कर सकें फिश वगईरा को इस किसम की कोई प्राबलम नहीं थी लेकिन जब आप लैंड पे आए आइनिमल्स जो है लैंड पे आ गए तो उनके अंदर जो है फिर लिम्स को ज तो सबसे पहली बात तो यह के अक्सर अनिमल्स के अंदर लैंड पे रहने वाले आइनिमल्स के उपर जो है एक और सकीम है या इसको हम कहते हैं और यह आम तोर पर पे काफी मजबूत किसम के मटीरियल का बना हुआ होता है जो ड्राइनेस से या डैसिकेशन से हुश्क होने से बिचाता है यानि के बॉडी के अंदर जो वाटर है वो सूरज की रौशनी से कहीं इवैपरेट ना हो जाए तो उसको वाटर को प्रिवेंड करता है इसके अलावा सनलाइट में जो अल्ट्रा वाइलेट रेडियेशन होती है और दूसरी मुक्तलिफ कि रेडियेशन होती ह प्रिवेंड करती के इसके अलावा एक और मेजर प्रॉब्लम यह थी कि एग्स जो हैं वो पानी के अंदर तो स्टेबल एंवायरमेंट है तो एग्स वहाँ पर बड़ी असानी के साथ सर्वाइव कर सकते हैं ना उनको सॉल्ट की प्रॉब्लम होगी ना उनको वाटर की प् कि एी किया रहा है क्योंके खुछ की के बारिशू है वहां पे दिन के वक्ट बारिश हुईया। और फ्यल्ड है तो हो सकता कि खो रखने करिक्षिभी और यृम्क ऑद जय चाल है। प्रुटेश्पट्रों कर्यूं को के पूर्कूर में घुर जया पूई हुई coverd होते है जो इनको mechanical injury से और desiccation से बचाते हैं यानि के खुशक होने से और कोई चोट वगारा लगने से जहटके वगारा लगने से इनकी protection करते हैं इसके अलावा इं एggs के अंदर जै काफी सारी amount में योक मौजूद होती है और योक जो है वो stored food है जो इस इस एंब्रियू को डिवल्मेंट के दुरान नुरिश्मेंट प्रवाइड करता है इसके अलावा लैंड पे रहने वाले एनिमल्स के अंदर कुछ एक्स्ट्रा मेंब्रेंज होती हैं जो प्रोटेक्शन का और यह कहती हैं और इसके अंदर वर्टिब्रेट्स की तीन क्लासिज इस ग्रूप के अंदर आती है इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट फीचर जो है जो लैंड एनिमल्स ने अपने अंदर पैदा किया वो है किल्स की जगा पे लंग्स की डिवैलपमेंट अब फिश जो है वो पानी में रहती हैं और पानी में और जो है वो गिल्स जो है वो खुशकी पे आते साथ ही बिलकुल नकारा हो जाते हैं किसी काम के नहीं रहते तो एर से गैस एक्सचेंज करने के लिए फिर एनिमल्स ने लंग्स डिवैलपम की है और ये लंग्स जो है बड़ी एफिशनली एर में से ऑक्सीजन अबजाब कर सकते हैं और और अशिजन अब पराम करने के लिए लाज़ से रिस्पार एक्सारी सिस्टं में चेंजीज आई biblical आई यानि के बलड जो है वोれない लंग्स ने व बजाए में बजाए गिल्स के इन लंग्स से अपक्सी जो है केरी बौड़ी के मुक्तलिक्लिचों तक पहुंचाएं तो एनि के अंदर फिर लोको मोशन के लिए फिंज के बजाए अब लेग्स ने जगा ले ली और वो जो बेसिक स्ट्रक्चर फिंज का था वही स्ट्रक्चर बेसिकली मौडिफाई हो गया इंटू लेंज पहले ज़रा सिंपल किसम के फिंज बने और उसके बाद उन लेंज की बॉन्स गयरा जो हैं उनके अंदर चेंजिज आई और वो रिलिटिवली स्ट्रॉंगर बॉन्स बनी जो ज्यादा वेट बरदाश कर सकती हैं और फिर ये मुक्तलिफ डैवर्स फंक्शन के लिए इनके अंदर चेंजिज आई मसलां कुछ और्गैनिजम्स की बॉन्स उनको इसकाब बनाते हैं मसलां बर्ड्स और बैट्स हैं और कुछ जो हैं वो मॉंकीज की तरह ट्रीज वगारा के ओपर क्लाइम कर सकते हैं अपने लिम्स की मदद से तो ये जो है हाईली एडप्टिव फीचर है इन और्गैनिजम्स का ये जो लैग्स हैं इनकी और इसी की बेस्पे हम इनको टेट्रापोर्ट्स भी कहते हैं फिर इसके अलावा खुश्की के अंदर रहने के लिए बहुत सारे स्पेशल सेंस और्गन्स भी डिवैलप हुए जिसाल के तोर पर आईज और इयर वगारा जो हैं वो लैंड की अन्वार्मेंट बेचीजों को देखने के लिए बने स्टेडी करेंगे सब टेट्रापोर्ट्स की सबसे पहली क्लास जो है वह क्लास एंफीगा और एंफीगा जो है यह एन आम्नीऊ टिक हैं जानी के उनके दर अमनीउटिक मेंबरेंज नहीं हुतीं और इन ग्रुप में और इन को रख सकते हैं लेकिन बहुराल टेट्र्राप हैं यह दोगले हैं यानि के दोनों तरह की एंवायरमेंट में रहने के लिए बने हुए हैं यह जो है इट वस्ट ग्रूप टू इवॉल्व फ्रॉम वाटर टू लैंड यह पहला ग्रूप है जो पानी से खुश्की पे आया लेकिन इन्होंने पानी से मकमल तोर पे अभी तक जान नहीं चुड़ाई और यह जो है वो लाइफ का अभी भी कुछ हिसा जो है पानी के अंदर गुजारते हैं तो इसके वज़ाए से हम इनको एमफीबिया कहते हैं यह एमफीबिया जो है यह फिश और रैप्टाइज की तकरीबन दर्मयानी स्टेज है बिसाल के तोर पर इनके जो एडल्ट्स हैं इनके अंदर लिंद मौजूद हैं फिंज के बजाए और इनके अंदर ज Youngs मौजूद है और स्किन जो है वो भी मौजूच है लेकिन अबियों है वो अबही भी पानी के अंदर रहती है और उनके अन्दर में नहीं होते हैं तो इसके अंदर मौझूद है यह तकरीबां टेल जो है इसकी स्विमिंग के लिए बनी हुए है और यह सांस जो है वो गिल्स के जरीए से लेता है मिसाल के तोर पर यह सेलमेंडर का आपको लारवा नजर आ रहा है जिसके अंदर यह यह जो टेंटिकल लाइक स्ट्र जबूराण पानी में वापस जाना पड़ता है तो रिप्रडेक्शन पानी के बगख्र नहीं हो सकती तो लाइफ का कुछ इस्सा पानी में घजा गजारते हैं कुछ इसकी थे कि चूंतिक जोगों निए और पानी रहते हैं जहाँ पे पानी कहीं आसपास मौजूद हो तला आफिबियस जो है ये बिसिकली फिश से एवॉल्व हुए है इनका एवॉलूशन हुआ था फिश के एक ग्रूप से डिवॉनियन पीरियड में और ये फिश का जो ग्रूप है उसको हम लोब पिन फिश या डिपनॉई कहते हैं और ये जो फिश है ये शैलो वाटर्स में रहन जो कम गहरा पानी होता है वहां पर शिकारी बड़े साइस का शिकारी इतनी असानी से नहीं आ सकते तो ये लो फिन फिश जो है इन्होंने डिवॉनियन पीरियड में शैलो वाटर्स का रूख किया अब शैलो वाटर्स के अंदर एक प्रॉब्लम ये होती है कि यहां पर पूल से आपने दूसरे पूल तक अगर जाना है तो बीच में से आपको थोड़ा सा खुश्की का एरिया जो है वो क्रॉस करना पड़ेगा और इसको खुश्की को क्रॉस करने के लिए फिर अगर कोई यानि के कोई ऐसा स्ट्रॉक्चर हो जो इनको असानी के साथ बॉड़ करने में हेल्प कर सके तो वो काफी हेल्फूल होगा तो कुछ इन फिश ने क्या किया कि अपने जो फिन्स हैं इन फिन्स को ही इन्होंने इस्तमाल करना शुरू किया अपनी बॉड़ी का वेट लिफ्ट करके रॉक्स के ओपर मूव करने के लिए तो यह फिन्स जो है आइस इस्ता इस्ता इनके अंदर फिर जब ज्यादा टाइम खुश्की के ओपर गजारना शुरू हुए इस काबिल हुए तो यह जो है आइस्ता इस्ता एडाप्टेड होते गए लैंड की तरफ इनके कुछ जो हैं हमें फॉसिल्स ऐसे मिले हैं जो और एमफीबियंज और फिश कुछ की दर्मयानी फॉर्म है और यह जो है अजए इसके अलावा आज भी कुछ फिश ऐसी हैं जो अपना काफी सारा टाइम जो वहैं तर एक चुली फिश लेकिन काफी सारा टाइम खुश्की के ओपर गजार सकती है और तो यह जो है जा इटर्मीडियर सी फोंब्स हैं औ और यह दोनों जो हैं आपस में लड़ रहे हैं तो जो हैं वो इस तरह से इंटरमीडियट लाइफ फॉर्म्स हैं रेप्टाइल्स और फिशिस के दर्मयान के हैं अब इनके कुछ फीचर्स अलबता ऐसे हैं जो एडवांस्ट हैं इसाल के तौर पर इनके अंदर बून्स का ब पर यह यह एमफीबिया और बोन्स का एंडोस्केलाटन मोजूद है और बॉडू फॉर्म्स जो हैं वो काफी इनके डिफरेंट डिफरेंट हो सकती हैं मिसाल के तोर पर उसके अंदर कुछ ग्रूप्स ऐसे हैं जिनके यह तो आप देख सकते हैं कि उनके अब्वान्स के अ आपको टेल नगर आएगी इसके अलावा लोकोमोशन के लिए इनके पास चार टांगे होती है और इनके फीड जो है वो वेब्ड होते हैं यानि के पैरों की उंगलियों के दर्मियान में एक जिली होती है जिसके मदद से ये पानी के अंदर स्विम कर सकते हैं इनके कुछ ग् इसके लावा इनकी स्किन जो है वो काफी स्मूथ और मॉइस्ट होती है याम तो पर सांस जो है वो स्किन के जरीए से लेते हैं तो इसके लिए इनकी स्किन को जो है मॉइस्ट रखना पड़ता है ताकि ऑक्सीजन पानी के अंदर डिसॉल्व होके इनकी बाड़ी के अंदर एंटर हो सके ब्लुड के अंदर और इसके अलावा स्किं जो है合 सिमूथ होती या इतनी ज्याधा हार्ड स्किन नहीं क्योंकि हमने बात की पहले कि यह इसने ज्यादा लेंड के साथ रहने के लिए एडाप्ट इट नहीं है तो इस वज़ाए से इनकी स्किन जो है वो इतनी ज्यादा कॉंपलेक्स या हार्ड स्किन अभी तक इनके अंदर डिवैलप नहीं हुई स्किन के अंदर जो है बहुत सारे डिफरंट टाइप के ग्लैंड्स होते हैं कुछ जो हैं वो पॉईजन प्रड्यूस करते हैं ताके प्रेडिटर्स इनको ना खा सकें बिसाल के तोर पे या आपको रैड कलर का फ्रॉग और ये रैड कलर का स्लेमेंडर नजर आ रहा है तो ये दोनों ही हाईली पॉईजनस है साम गार अगर इनको खा लें तो उनकी डैथ हो जाती है तो इस वज़ा से वो और्गैनिजम जो है वो इनका शिकार आम तोर पे नहीं करते इसके अलावा इनके अंदर जो है तो ये क्रॉमेटो फोर्ज जो है उसकी वज़ा से इनकी बॉड़ी के अंदर जो है वो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कलर के पैट्रिंस आम तोर पे नजर आते हैं इसके अलावा रेस्पाइरेशन के लिए एमफीबिया के अंदर जो है वो लार्वल स्टेजिस के अंदर गिल्ज मौझूद होते हैं जैसा कि मैं आपको पहले दिखा चुका हूँ और एडल्ट्स में अलबता गिल्ज खतम हो जाते हैं और उसकी जगा पे लंग्स आ जाते हैं जैसा कि यहां पे आपको इसके डैसेक्टिड फ्रॉग है तो इसके आपको यह दो लंग्स नजर आ रहे हैं जिनके अंदर हवा पहर के और पिर यह सांस ले सकता है हार्ट जो है इनका वो फिश की निस्बत एडवांस है फिश में हमने देखा था कि एक एट्रियम और एक वेंट्रिकल था तो इनके अंदर जो है त्री चेंबर हार्ट है दो एट्रिया होते हैं और एक वेंट्रिकल होता है यहां पे आपको दो बड़े खाने यह एक एट् है बॉटि से जो ब्लड재 आता है प्लड सब科ुद यहां पहुंशते हैं और यहां से पिर इसको बाकी बॉट Vietnamese बेजा जाता है इसके अलावा हार्ट के साथ दो और खाने असोसियेटिड होते हैं जिनको हम साइनस बनोसिस और ट्रंकस आर्टियोसिस भी कहते हैं और यह जो है रेलेटिवली एडवांस सिस्टम है क्योंकि यहां पर अब क्या है कि यहां पर बलड को कॉलेक्ट करने के नोच दोर पास अनnumber सब्सकरा दोर अार्ट हैं में तो हैं ने इक्सटरनल सोटी है याद९ों नि दिखाए और एक और स्पर्म जो है वह जब आपस में मिलते हैं तो उसके नजीचे में जाइगोट बनता है जाइगोट से फिर अल्टिमेटली आम्ब्रीव डिवेलप होता है यू से फिर एक टैड़ बनता है टैड़ जो है वह देखने में फिश लाइक है ले इसके पास गिल्द हैं एक लंभी सी टेल होती है, फिर इसके बाद ये, जो amphibia है, इनके अंदर metamorphosis पाई जाती है, metamorphosis हमने पहले डिशकस की हूई है, आर्थ रोपोर्ट्स के केज में मेटा कहते हैं चेंज को और मॉर्फ कहते हैं शेप को तो यह शेप जो है वो बाडी की शेप चेंज होती है और आइस्ता इस फिश लाइक बाडी के अंदर जो है लेग्स डवैलप होती है और टेल आइस्ता इस्ता खतम हो जाती है और अल्ट कोड़न को बलैडडा है कोड बलेड का मतलब कद रह वक्या हनूर कि का मनलब होता है कि यह सब्लेस्च और. जिस एन्वार्मेंट में ले रहे होते हैं इनका टंप्रेचर बिल्कुल बॉड़ी का टंप्रेचर वैसा ही हो जाता है ऐसे और्गैनिजम को हम कीलो थर्म्स भी कहते हैं अब ऐसा क्यूं है ऐसा इसलिए है कि ये इवाल्व हुए है फिश से और फिश हमने बात की कि ये होने का खत्रा है ही नहीं तो इस वजा से उनके अंदर को ऐसा सिस्टम भी नहीं है जो टंप्रेचर चेंज को रिजिस्ट कर सकता हो तो जब ये खुश्की पे आ गए तो वहां पे लेकिन फिर ये प्रॉब्लम बनना शुरू हो गई वहां पर क्या प्रॉब्लम है वहां प बोड़ी की हीट को मेंटेन रख सके और इसकी विजासे इनको हम कोल्ड ब्लडिट और्गैनिजम्स कहते हैं और इसका पिर इन्होंने क्या हल निकाला इन्होंने हल ये निकाला कि जब टमप्रेचर अन्फेवरेबल हो जाता है निकी बरदाश से बाहर हो जाता है तो फिर हाइबरनेट कर जाते हैं किसी मट्टी के अंदर छुपके या किसी पत्थरों के अंदर किसी सुराख वायरा में बैट के या वहाँ पे सो जाते हैं और जब तक सरदियों का मासम गुज़ा नहीं जाता तब तक वो सोई रहते हैं बिल्कुल अपनी सारी अक्टिवटीज ब इनके लिए बना हुआ हैं फीबियंज की निजबत रैलेटिवली ज्यादा एडवांस्ट गूरुप है इनके अंदर लोको मोशन के लिए जरा बहतर और और अरगन्स मौजूद हैं इनके लिम्स जो हैं वो काफी स्ट्रॉण होते हैं जो आसानी के साथ जो हैं वाकिंग य हुई है और यह स्किन को डैसिकेशन से और इंज्रियों गारा से बचाते हैं इसके अलावा रिप्रोड़क्शन के लिए यह पानी से इन्होंने बिल्कुल जान चुडा लिए तो रिप्रोड़क्शन पानी के अंदर नहीं होती आम तो पर इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है फीमेल्स की बॉड़ी के अंदर ही एग्स रखे रहते हैं और उनको जो है मेल्स करते हैं विदिन फीमेल्स बॉड़ी और फर्टिलाइजेशन के लिए स्परम्स को एग्स तक पहुंचाने के लिए फिर इनके अंदर कोई ना कोई कॉपूलेट्री और गन भी मौजूद है इसके अलावा इनमेंसे अखसरियत जहां वो अंडे फर्टिलाइजट एग्स प्रडूज़ करते है एग्स बाजी से बाहर फर्टिलाइज़ेशन के बाद लिए कर दियते हैं और वहाँ पर एग्स होते हैं लेकिन on be운 모든 script के लिए यह आप टुकलों भोटीक्सास वेस्टान दिया दिखते वर यहां परो आप चक्यूटियूणान को छीक सिर्क्तार हो रहा ती screaming हार्ट के तो पींड में ह Dubai छेंडर में ola यहां कि अब देख सकते हैं कि ये एक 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 थीयम है ये दूसरा है ये तीसरा वेंट्रिकल है और ये चौता वेंट्रिकल है लेगिन यहाँ पैप आप अब 흥े क्यामने यहाँ mix ना हो तो crocodiles जहां इनके एक group है reptiles का तो यह crocodiles के अंदर यह partition complete बनी हुई है और फिर हम देखेंगे कि आगे birds और mammals के अंदर भी क्योंकि वो highly active animals हैं तो उनके अंदर भी four chambered heart जो है complete with complete partitions वो available है अब reptiles जो है यह भी अभी तक पकीलियो थर्म्स है यानि के cold blooded organisms है अपनी body का temperature maintain करने की capacity इनके अंदर मौझूद नहीं है और यह भी फिर मजबूरन winter season में आम तौर पर हाइबरनेट कर जाते हैं आम तौर पर यह चुंके अपनी body का temperature maintain नहीं कर पाते तो इस वजा से यह ऐसी environment में रहना पसंद करते हैं जो ज्यादा वाब हो तो जमीन पे यह जो ट्रॉपिकल और temperate zone है यहां पर आपको डार्क ब्राउन कलर में ट्रॉपिकल रीजिन्स दिखाए गए हैं जो यह जिसके आंदर यह Malaysia वगेरा के लाके इंडिया कई लोर डीजन इसके लावा ज्न आ अफरीका और सौथ अमेरिका का ज्यादा राका जो cook can में लावा हमारे मुमालेख ग्रॉथ यह तुक्रपीकल और temperature zones में जहाँ पे मौत दिल या तो गरम आब उखा हो या फिर मौत दिल आब उखा हो तो सिरफ वहा पर reptiles रैना पसंद करते हैं रैपटीली वॉल्व कैसे हुए तो reptiles के बारे में reptiles के एक प्रश्वल ग्रूप बन गया लैंड एनिमल्स का मीसोजोइक पिरियड में मीसोजोइक एरा में तकरीबान आज से 225 मिलियन साल से लेकर 265 मिलियन साल पहले तक यह और्गैनिजम्स जो हैं तकरीबान 500 मिलियन साल इन्होंने जमीन के अउपर राज किया है और इस मीसोजोइक पिरियड के इस पिरियड को हम जुरैसिक पिरियड भी कहते हैं और जुरैसिक पिरियड को हम कहते हैं एज ऑफ डाइनिसॉर्स है क्योंके इसव Holz काबिज्थ ते पानी के अंदर भी डाइनसार्ज रहते थे, खुश्की के ओपर भी डाइनसार्ज रहते थे, शिकारी भी डाइनसार्ज थे, हबी वोर्स भी डाइनसार्ज थे, और हवा में उड़ने वाले अर्गेनसार्ज भी डाइनसार्ज थे, तकरीबान एक दरजन से ज्यादा इनके ग चेंज हो गया अब ये और्गैनिसम जो है ये वार्म क्लाइमिट के आदी थे जब क्लाइमिट चेंज हुआ अर्थ कूल डाउन होना शुरू हुई तो उसकी विज़ा से ये सर्वाइव नहीं कर पाए और इन मेंसे अक्सरियत की जो है डैथ हो गई ये एक दरज़ा से के सबसे पहले ग्रूप के अंदर हमने लिजर्ड और स्नेक्स को रखा हुआ है ये जो हमारी कौमन वाल लिजर्ड और इन से मिलती जुलती दूसरी लिजर्ड होती है ये और स्नेक्स से भी आप खूबी वाकिफ हैं तो ये दोनों रैप्टाइल के ग्रूप के अंदर हैं इसके अलावा एक और रेप्टाइल्स का ग्रूप जो है उसमें क्रॉकोडाइल्स और एलिगेटर्स आते हैं इसी तरह एक और ग्रूप के अंदर टर्टल्स और टॉर्टाइजिस आते हैं और इसके अलावा एक ग्रूप जो है रेप्टाइल्स का उसको उसके अंदर एक ही स पातारा कहते हैं या इसको साइटिफिक नेम जएका सफीनोडाउन है और ये न्यूजिलैंड के अंदर पाई जाती है और ये डूसरे लिजर्ड्स से काफ़ी मुष्भ मुख्टलिफ है कि ये तकरीबं मीजोजोईक पीरियर्ड से लेकर अब इसके अंदर कोई खास चेंजिस नहीं आई हैं और यह तक इसी तरह रह रही है